गुड मॉर्निंग, राम राम। कैसे हैं आप सब? आज है 14 सितंबर 2021 और आज का एक स्पेशल दिन है, ग्यारहवां दिन है हमारे इस मिशन का, mission 36 का। और आज आपके लिए कुछ क्लासेज भी स्पेशल हैं। आखिर 10 दिन बीत चुके हैं तो 10 दिन में आपने काफ़ी अच्छा कुछ पढ़ चुके हैं आप लोग। तो आज तो पूरा रिवीजन, जितना आपने 10 दिन में पढ़ा ना उसका ही रिवीजन है आज। थोड़ा बहुत नया होगा नहीं, कुछ भी नया नहीं है, सब कुछ वही रिवीजन करना है जो आपको 10 दिन में आपने पढ़ा था, ठीक है। तो देखते हैं अगर 36 डेज में शुरू के 10 दिन का आपने कितना बेहतर पढ़ा है, ठीक है। आज आपको वही काम करना है। आप एक काम और क्या कीजिए, ज़रा सुबह से शाम तक आप, या फिर जब से जब तक आप करते हो, आपका टारगेट जब भी कंप्लीट हो तो मुझे भी बताया कीजिए कि मैम हमारा टारगेट कंप्लीट हो चुका है, क्योंकि मुझे बहुत खुशी होगी यह देख के कि आपका कमेंट बॉक्स में कि हाँ आपने आज का टारगेट कंप्लीट कर लिया। मैं टारगेट तो हर रोज़ देती हूँ, लेकिन मुझे पता ही नहीं चलता टारगेट कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप भी मुझे जब टारगेट कंप्लीट हो जाए तो बताया करिए कि हाँ आपने टारगेट टारगेट कंप्लीट कर लिया है। एक टारगेट की बात, इसमें जो मैं मैथ्स के देती हूँ तो मुझे कमेंट आए कि मैथ्स नहीं हो पा रहे हैं, तो मैथ्स तो कोई और नहीं करा सकता, वो आपको खुद ही करना होगा। मैं ज़्यादा से ज़्यादा क्या करा सकती हूँ कि आपको मैं क्वेश्चन करा दूँगी, ज़्यादा से ज़्यादा यही कराऊँगी ना, क्वेश्चन करा दूँगी, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कराऊँगी। तो ये करना तो आपको खुद ही होगा। और वैसे भी अगर आप मैथ्स को आपको करना है तो आपको प्रैक्टिस लगातार करनी पड़ेगी। मैथ्स सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस माँगता है और कुछ नहीं। वो आपको चाहे उससे जितना भी लगा हो, अगर आपने प्रैक्टिस नहीं किया तो फिर वो आपके काम नहीं आने वाला। वो बिल्कुल कर्ण का सिद्धांत होता है। जैसे कर्ण को कहा था परशुराम जी ने कि मैंने तुम्हें जो कुछ भी सिखाया है वह अंतिम समय में तुम्हारे काम नहीं आएगा, क्योंकि वे नाराज़ थे। तो ठीक ऐसे ही अगर मैथ्स आपसे नाराज़ हो गया ना, यानी कि अगर आपने डेली उसको प्रैक्टिस में नहीं लाया आप उसे, तो अंत समय पर वो आपका साथ छोड़ेगा। ऐसे आपको आएगा कि मुझे तो आता है, किसी की बुक देखोगे आपको क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, लेकिन एग्जाम टाइम में उस समय आपका वो साथ नहीं देगा। तो मैथ्स के साथ आपको रेगुलर बने रहना पड़ेगा, रेगुलर, क्योंकि कर्ण ने भी यही गलती की थी, हमें लगता है जो उसे विद्याएं दी गई थी उसने उसको डेली प्रैक्टिस नहीं किया होगा, क्योंकि स्पेशल थी वे, तो वो सोचता था इनको तो हम डेली यूज़ नहीं करना। स्पेशल विद्याओं को ही उन्होंने कहा था कि जो तुम्हारी स्पेशल मैं तुम्हें दे रहा हूँ वो तुम्हें भूल जाएगा, बाकी सब तो उसको याद ही था, हर समय काम दिया, लेकिन जो स्पेशल था उसको वैसे भी उसने प्रैक्टिस में नहीं लिया था और एट लास्ट वो भूल गया, ठीक है। तो वह कुछ और अगर किया होता, शायद कहीं लिख के नोट करके रख रखा होता कि कैसे क्या प्रैक्टिस करनी है, तो शायद उसको याद हो गया होता। तो आपको भी ये काम करना है, ठीक है, लगातार प्रैक्टिस करते रहना है, लगातार प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है।
तो देखिए आज का जो टॉपिक है वो क्या है, करंट अफेयर्स। इसमें आपको आज शुरुआत करनी है दिसंबर 2020 का करंट अफेयर्स। नवंबर तक का कंप्लीट हो गया है, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, चार महीनों का कंप्लीट हो गया है। आज आपको दिसंबर का शुरुआत करना है। जियोग्राफी, जियोग्राफी में आप, आप पढ़ चुके हैं भारत की नदियाँ, पहाड़, पठार, कृषि और जलवायु, इनका आज आपको रिवीजन कर लेना है। अगला है कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान। इसमें आपको भाग एक से पाँच तक आप पढ़ चुके हैं। मैंने इसका पहले भी कहा था रिवीजन करने के लिए, और आज मैं फिर कह रही हूँ कि इसका रिवीजन करिए क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन जो है वो यहीं से आ जाते हैं। भाग एक से भाग, भाग पाँच के बीच के अधिकतर क्वेश्चन आते हैं। इसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग में आपको कोडिंग डिकोडिंग के 50 क्वेश्चन करने हैं। पहले तो उसको समझना है, फिर उसके बाद उसके क्वेश्चन करने हैं। उसके बाद मैथ्स, मैथ्स में आपने जो त्रिभुज, चतुर्भुज और वृत्त पढ़ लिए हैं उसके 100 क्वेश्चन आपको करने हैं। और नेक्स्ट है science, science में आज आपको करने हैं आवर्त सारणी के क्वेश्चन, ठीक।